बिस्मिल्लाहरमालिब रहीम अस्सलाम वालेकुम वीवर्स जैसे कि मैंने डारेक्ट और इंडारेक्ट स्पीच के प्रिवियस लेक्चर में एक्स्पेंड किया था कि मेरे लेक्चर्स अब इन नामों से आएंगे BG1, BG2, BG3 for beginners DD1, DD2, DD3 for direct and indirect speech learners active and passive learners के लिए आएंगे AP1, AP2, AP3 इस तरह से लेक्चर्स होंगे सीरीज चलेंगी तीन सीरीज एक साथ चल रहे होंगी जो भी लेवल आप करना चाहें वो अडॉप कर सकते हैं आज मैं BG1 से स्टार्ट ले रहा हूं तो BG1 beginners का level number one है lecture number one है lecture number one है और इसमें मैं तो साइंटी बेक्टरी पार्ट है ये English एक universal language जिसे हम सीखते हैं क्यूंकि हमें modern world के साथ कदम से कदम मिलाकर चलना है तो जाहर है कि English हमें हर कदम पर इस्तेमाल करनी पड़ेगी प्राब्लम ये है कि हमारे यहां और उसी मुमालिक में खास्तोर से इंडिया में कुछ इस तरह से लेक्चर्स डिलेवर कि जा रहे हैं कि अपने ही बनाए हुए लेक्चर हैं अपने ही बनाए हुए वड़के कॉंसेट्स हैं वह इंग्रे 沒有 स कॉभी निबता है अगर इन्हीं पता है और वह कौंसेट्स बच्चों के FXब उससे यह होता है कि बच्चे उस वक्त तो बड़े खुशी खुशी सीख लेते हैं बात में पर चलता है कि वो कॉंसेट्स फेल होना शुरू हो गए अप एप्रिकेबल ही नहीं रहे और गलत जवाब निकाल रहे हैं तो आप क्या करें दूसी बात यह कि उर्दू के सहारे से कि यह किसी हद तक तो जैसे मैं उर्दू बोल रहा हूं ताकि मैं अपनी बात समझा सको अगर मैं इंग्लिश बोलूंगा तो जाहिरे जो बच्चे इंग्लिश दीखने के लिए बैठे हूंगी तो समझ में नहीं आए तो इस हद तक तो चलता है लेकिन अब आप उर्दू भूकिक कॉंसेट्स बनाकर फिर इंग्लिश फरथोब दें इंपोस करें सेम्प्ल सेंबल देता हूं जैसे प्सको कहते है अगर सेंटेंस के आखिर में और यहां ताए तो प्र तो इस रही रहे अगर आरा है तो यह continuous है चुका चुकी चुके आ रहा है तो यह पर्फेक्ट है प्रॉब्लम यह है हम अगर इस तरह से इंग्लिश पढ़ेंगे तो इंग्लिश कभी नहीं सीख सकते क्योंकि एक तो यह केस में हम कुए के मेंडग बन जाएंगे कुए का मेंडग समझते ना उर्दू का मोहावरा है यानि हम यहीं करते रहेंगे और सिर्फ उर्दू वालों को इंग्लिश पढ़ाते रहेंगे अब सपोज मैं अगर किसी ऐसे मुल्क में खड़ाओ सपोज मैं म जाओ अब मेरे सामने जो स्थूधे हैं वह वो मालेपाशा जानते हैंतरी मैं ऐल्यूков जानता हुद आण ऑब इंग्लिश पढाएं तो कैसे पढाएं तो आगर उनके सामने में का कुँँआख में खुआ हूंकि यह इन्ब और इनete होते हैं ती हैं क्या होता है उर्दू पढ़ाओ लें है ना तो कुए जे मेंड़ यानि बस एक लिमेटेड बाउंडरी के अंदर ही इंग्लिश राइटर्स ग्रैमेरियंस क्या किताब में यह लिख रहे हैं चुका चुकी चुके प्रेजन पर्फेक्ट और रहा रही रहे इसा नहीं है यह पता नहीं क्यों यह तरीका अडॉप्ट कर लिया गया हां एक जमाना था जब इंग्लिश लैंग्विज हमारे यह नहीं थी पिल्कुल नियू नियूली अडॉप्टेड लैंग्विज थी इंग्रेज नया ने आया था खास्तोर से 18th और 19th century में इंग्लि सीखने का रुजान बड़ा तो लोग सिखाने के लिए भी खड़े हो गए तो उस वक्त इस तरह कि कॉंसेप्ट देदेना चल चल जाएगा कि नए नए लर्नर से निकला माशाला मीडिया का दौर है आप टेलिविजन पर इंग्रेजों को बोलते सुनते देखते हैं अब य उसके उर्दू में तलफिज लिखा होता था एक्टि शक्यYo Television नहीं नहीं होता था उसमाने में मेडिया नहीं होता था तो हमें इंग्रेज बहुत कमी तो पुराने लोग आज भी देखें आप एक्टिव को पढ़ते हैं एक्टिव पैसिव उसकी वज़े यह है कि उर्दू में तो एक्टिव लिखा हुआ है बिल्कुल सही कह रहे हैं लेहादा वह अपने लेहाद से सही पढ़ने लेकिन आज का बच्चा तो टेलेविजन पर हैं इंग्रेजों को देख रहा है सुम रहा है है ठीक ना मेडिया कर देख रहा है तो वो तो कहेगा भाई इंग्रेज्व नहीं उसके 심ारु तो एक्टिव नहीं कहा है लहादा आप वह स expect नहीं चलें चलेंगे जो आज से 500 सल पहले चलते थे English सीखने के लिए English की concept चाहिए और English बोलने के लिए जरूरी है कि आप English में सोचें आप यह प्रॉब्लम यह भी है कि आम पहले जुम्ला उर्दू में सोचते हैं जहन में और फिर उसे English में translate करते हैं और फिर उसे डिलेवर करने की कोशिश करते हैं, तो टाइम निकल चुपा होता है, जवाब देने का जो वक्त होता है, वो गुजर चुपा होता है, बात कहीं कहीं निकल चुकी होती है, आप सोच से रहा जाते हैं, ने, if you want to speak in English, think in English, thinking in English is must, English में सोचे हैं, आपके sentence जहन में English में ही आने चाहें, और वो कब आएंगे, when you are habitual of listening and reading English, literature or English speaking, like television पर आप English movies देखते हैं, तो आप आवाज सुनकर समझने की कोशिश करें, मुझे भी मुश्किल होती है, मुझे भी मुश्किल होती ही, बाज़ों को पर ऐसा accent होता है, लेकिन कोशिश कर, सुनकर, तो pronunciation और जो accent उसका problem resolve होगा, और reading habit, देखिए reading habit, सबसे अच्छी habit, किताब के बगार नीद नहीं आनी चाहिए, reading habit इतनी ज्यादा होनी चाहिए, क्यूंकि जब आप literature पढ़ते हैं, तो आपको वो English पढ़ने को मिलती है, जो England में English बोलना है, जो आपस में बोलना ह तो फिर हम वो वाली English दीते हैं, ठीक है ना, वना हमारे यहां तो जितने language courses करवाने वाले लोग हैं, वो जाहतर चार पांच वर्ब हैं, उनी में खेल रहे होते हैं, बस उनी को घुमा रहे होते हैं, जिसमें आप से कौन देखें, make, take, और सबसे ज़्यादा, get, have, ये चार verbs, माधरत के साथ उन लोगों से मुखातिब हूँ, जो English language courses करवाते हैं, ये चार वर्ब अगर माइनस कर दिये जाएं कि इनको यूज ना करें, आप English बोलें, तो दिश्वारी होगी या नहीं होगी, यदिन हो, यदिन हो, तो जाहतर यही structure करवा जाते हैं, have got का structure, have to का structure, got to go, got to go structure, got to go structure, got to go structure, got to go structure, make, ये causative verbs करवाई जाते हैं, ताकि आप बोलना शुरू करते हैं, speaking is just a small skill of language, grammar is a subject, this is the ocean of knowledge, this is not a small skill, so don't play with it, please, आये start करते हैं, मैं कहां से start लूँ को, मैं start यहां से लूँ, मैं कहां से start लूँ को, मैं start यहां से लूँ, मैं को जीओ से, देखीगा, word classes, ये क्या होते हैं, word classes, जिसे हमारे यहां आज तब parts of speech ही कहा जा रहा है, हालाकि, इंग्रेज ने अब word classes कहना शुरू कर दिया, इसको, देखीए, English language भी, और languages की तरह, अपडेट होती रहती है, वक्तन फर वक्तन इसमें evolution होता रहता है, changes आते रहते हैं, तो हमें भी चाहिए कि हम अपने आपको update करते रहें, प्रॉब्लम यही है कि तचास साल पहले जो मैंने पढ़ा था ना, बस मैं वो पढ़ाता रहूंगा सारी जिंदगी और वो ही सही है, बाकी सब बलत है, no, ऐसा नहीं, आपको अपने आपको update करना पड़ेगा, तब आप सही पढ़ा सकेंगे, और सही पढ़ सकेंगे, तो word classes यानि classification of words according to their functions, इसे parts of speech भी कहा जाता है, main terminology यह है, अच्छा जी, अब word classes कौन-कौन से हैं, पहले समझ लीजे, there are eight word classes, one, two, three, four, and five, six, seven, eight, देखी मैंने, इक particular sequence में नमबर लिखे हैं, अब देखीगा, noun, pronoun, adjective, कुदा के लिए, इस sequence को change मत कीजेगा, जिस sequence में लिख रहा हूं होते हैं, इसी sequence में है, ऐसा नहीं जिए जो मुँ में आया, noun, verb, adverb, adjective, preposition, जो आरा है, बस उसको बहुत बहुत पूरे करने हैं, ऐसा नहीं है, इनका sequence है, और sequence की बज़े क्याग बिदाता हूं, then verb, adverb, then preposition, conjunction, and interjection. What is a noun, ये तो हम बाद में देखेंगे, पहले हम ये देखते हैं, कि ये sequence इस तरह से क्यों बनाया, जबर देखेगा, पीटे, grammarians के मताबिद, noun, pronoun, adjective, ये तीन word classes ऐसे हैं, जिनको हम एक group में लेकर आते हैं, और उस group का नाम है, noun group, क्योंकि ये तीन हो चीजे नाउन से related है, noun is a name, pronoun in place of a name, adjective, we define that name, इसी तरह से verb और adverb, same group है, इसको verb group कहते हैं, word group क्यों कह रहे हैं, क्योंकि दूनों verbs से related है, word और adverb क्या है, अचा, word की definition में बताऊँगा, फिलाल मैं इतना कहता हूँ, action और state of being, action और state of being, adverb क्या है, which defines the word, तो ये एकी category क्यों होगा, अब ये तीन हो, proposition, conjunction, introduction, ये तीन हो, empty words हैं, empty words क्या होते हैं, भई, शायद आप पहली बार सुन रहे हो, empty words क्या होते हैं, ऐसे words जिनके अकेले अपने कोई meaning नहीं होते हैं, जब तब के वो sentence का हिस्सा ना रहा, फर इग्जांपल, on, on की कोई translation नहीं है, on की कोई meaning नहीं है, क्यों भई, हमने सुना है, on का मतलब है उपर, तो अब मैं आप से कहां, come on, तो क्या इसका मतलब है, मैं कह रहा हूँ, उपर आ जाएं, नहीं न, या अगर मैं कहां, what is going on, तो क्या मैं ये कह रहा हूँ, कि उप उपर क्या हो रहा है, या उपर क्या जा रहा है, नहीं न, on का मतलब उसी वक बनेगा, या on उसी वक meanings create करेगा, जब sentence में इस्तेमान होगा, on की transition में, इसी तरह से अगर एक और proposition लेने, after, तो after का मतलब होता है, बाद में, अब मैं कहां, she is looking after her, ailing mother, वो अपनी बेमार मा के बाद में देख रही है, नहीं न, नहीं, यहां after का मतलब यह नहीं है, after कुछ और meanings create कर रहा है, look के साथ मिल रहा है, ठीक है न, तो इस तरह से proposition जब तक sentence में इस्तेमाल ना हो, अपने meanings create नहीं होते हैं, इसी तरह से conjunctions हैं, अब conjunctions में, जैसे but, आप इस but का मतलब लेकिन या मगर भी है, इसी but का मतलब सिवाए है, except there is no God but, there is no God but Allah, और इसी but का मतलब सिर्फ भी है, यानि only, ठीक है, यानि, जब rabbit of canterbury कहता है, किंग जॉन से, कोट कर रहा हूँ मैं वर्ट कि, जब rabbit of canterbury shepherd से कहता है, sad news, sad news, shepherd, I must give, that I have but three days more to live, that I have but three days more to live, यान वर्ट का मतलब only है, I have only three days more to live, ठीक है, तो ये basically, conjunction है, मगर इसके मुख्तलिफ जगों पर मुख्तलिफ मेनिंग होंगे है, sentence पर depend रखता है, इसी तरह से, interjection तो आप जानते ही है, हुरा, अब क्या मीनिंग है, ठीक है ना, जैसे, अलास, अब मीनिंग क्या है भाई, ट्रांसलेशन नहीं होता है, बल्के ये अपने अंदर एक अहसास रखते हैं, sentence में इस्तिमाल होकर, मीनिंग्स क्रिएज करते हैं, ये empty words है, तो इस तरह से तीन ग्रूप्स हैं, अब मैं छोटी सी मिसाल दूँ, कि की हम इज़िश, जब शीखते हैं, तो एक और चीज मैंने दो बाते बता थी हैं, तो आप इंगलीमश मूवी बगडरा जो देखते हैं उसके अंदर English को सुनिये, News Channel देखिये, उसमें English को सुनिये और उसे सीखेंगे, और दूसरी चीज ये है कि Reading Habit, Literature पढ़ें, English Novels पढ़ें ठीक ना, For Example, Robert Louis Stevenson का लिखा हुआ novel है, Kidnapped या Treasure Hunt बच्चों के लिए, Beginners के लिए बहुँआ है, या H Rider Haggard का लिखा हुआ novel है, King Solomon's Mines पहुचा है या Charles Lambs ने, Charles Lambs ने जो Shakespeare की Stories को Tales from Shakespeare के नाम से लिखा है, बच्चों के लिए बहुँआ है, Beginners के लिए अच्छी है तो क्याबदरी भी मिलेगी, और तीसरी बात एक और भी याद रखें, Observation increase करें, अपनी Observation बढ़ा है, देखें, घर से निकलते हैं, तो रास्ते में दीवारों पर, Sign Boards पर, जगा जगा English लिखी होगी है तो हम देखते भी हैं, हमारी आँखें उन अन्फास को पढ़ भी रही होगी हैं, तो बहुत से words आपको नए मिलते हैं, अब वो नए words जो हैं, उनको हम खोज लगाएं, उनके meanings क्या हैं, आज हमने ये words Sign Boards पर लिखा देखा था, आखिर इसके meaning क्या है, जैसे बच्पन में अकसर बच्चे, Sign Boards पर लिखा हुआ देखते हैं, ये phrase रिखा हुआ है, बच्चे समझे होते हैं, यारी ये कैसा toilet है, ये इतना उचाई पर Sign Boards पर लिखा हुआ, बड़े होकर पज़ता है, ये to let, to let, किराये के लिए है, इसी तरह से मैं मिसाल देता हूँ अकसर बच्चो बर्तंग में, इस बर्तंग को क्या कहते हैं, ग्लास, मेरा सवाल है, suppose ये स्टील का है, शीशे का नहीं है, आप कहें हैं इसको ग्लास, एक दबर ग्लास कहके देखें इसको, हजीब सा लगा, इस टील का है, तो ग्लास कैसे, और ग्लास है तो इस टील का कैसे, अच्चा बास चेंपियन लोग कहते हैं स्टील का गिलास ये स्टील का गिलास क्या चीज़ है भाई मैं कहूं लोहे का लकडी लोहा होगी है लकडी का लोहा क्या चीज़ है इसी तरह से स्टील का गिलास क्या चीज़ है प्लास्टिक का गिलास क्या चीज़ है भाई ग्लास मटीरियल का नाम में कि मटीरियल को ही उस चीज का नाम दखते हैं जैसे हम पहनते हैं पैंटलोन या पैंस मगर उसको मटीरियल होता है जीन्स हमने जीन्स कहना शुरू कर दिया जीन्स पहनी हुई है जीन्स मटीरियल का नाम है उसी जीन्स का कोड भी हो सकता है उसी जीन्स की पैंट भी हो सकत यह जीन्स मटीरियल का नाम है उस चीज का नाम क्या है पहले यह दे इसी तरह से ग्लास अब यह ग्लास कभी आप खरीद के लाएंगा वाटर सेट उसमें सिक्स पीसिज होंगे है अच्छा मून शीशे कही होता है इसलिए ग्लास कह रहे होता है और इंग्रेज जब इंदुस इंग्रेज दे कर आया और उसमें यहां के बादशाहों को बाकाई थाल में रखकर पेश किये तो हमारे बादशाह लोग को हैरान हो गए ते देख तरह यह क्या चीज आई है उन्हों का यह पानी पीने का बरतन है इसे ग्लास कहते है खुबसूरत लगता था शीशे का इसल इस बरतन का नाम है तंबलर अब तंबलर कह गया है तो खुबसूरत शीशे का हो इस टील का हो प्लास्टिक का हो अलमुनियम का हो किसी ड़ी हो अब यह तंबलर है जनरली आप कह सकते हैं ग्लास आम तोर पर एक दूसरे से बात कर रहे हो तो लेकिन जब पूछा जाए जब इस टील का है तो आप ग्लास की प्या रहे हो तो आपके एंगे तंबलर है तो पड़े लिखे लोग अपनी जुबान से ही तो पहचाने जाते हैं तो आप्सरबेशन बढ़ाईए और इंटेलिजेंट वो नहीं होता तो सवाल का जवाब देना जानता है इंटेलिजेंट व के बादें खीक है और जिस तरह से आप मेरे लेक्चर सुन रहे हैं यह बन बेट ट्रैफिक नहीं है आप कमेंट्स में कोस्टन्स भी कर सकते हैं मैं आंसर दूंगा इंशाहलाद अपनी पूरी कोशिश करूँ अपनी नौदिश के मताबिक इतनी मामूली सी नौदिज है न तो यह सिसला भी होना चाहिए इंशाहला नेक्स लेक्चर में हम इनको डिफाइन करते हूँ चलेंगे यह बिगिनर्स के लिए है और इतना ही काफी है मेरे खाल में आच है तो I am very thankful to you for your suggestions now I can sign up all my lectures one by one there are three groups bg1 for beginners bg for beginners bg1 bg2 bg2 now you will wait for bg2 and dd1 dd2 dd3 are for direct and direct speech and ap1 ap2 ap3 are for active and passive voice नवेद अपनी को इजाज़त दीजे सब्सक्राइब करना और लाइक करना ना भूलिए और जाद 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 शेयर कीजे ताके अच्छी चीज़ जाद तर लोगों तक पहुंचे थैंक्यू रही मच्छ